Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है हम लोग neet ug counselling 2022 से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं। तो अभी तक जो है काउंसलिंग का कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन जल्दी ही नोटिफिकेशन जो है वो एमसीसी की तरफ से रिलीज हो जाएगा। तो वो जब आएगा उसके बारे में मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स देता रहूंगा काउंसलिंग के बारे में। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो इस वीडियो में जो हम लोग डिस्कशन करेंगे वो ये डिस्कशन इस बात पर करने वाले हैं कि जो आपकी काउंसलिंग की फीस है वो आपकी कितनी रहेगी, उसमें कितनी सिक्योरिटी फीस होती है, कितनी रजिस्ट्रेशन फीस होती है, तो उसके बारे में हम लोग जो है कुछ इन्फॉर्मेशन डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली ये जो डेटा है ये प्रीवियस ईयर का डेटा जो हम लोग डिस्कस करेंगे और 99% जो है आपकी जो काउंसलिंग की फीस है वो as same as previous year ही रहेगी, ठीक है। फिर भी अगर कोई चेंज उसमें आएगा तो उसके बारे में जो है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने neet ug 2021 की काउंसलिंग का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन था ऑफिशियल जो कि एमसीसी की तरफ से रिलीज किया गया था वो मैंने ओपन किया हुआ है। तो इसी इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जब हम लोग नीचे की तरफ जाते हैं, ठीक है, पेज नंबर 45 पर जब हम जाएंगे तो वहां पर जो है काउंसलिंग की फीस के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। ओके, तो मैं यहाँ पर जो है आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हो application form and fees of counselling, ठीक है। तो इस तरीके का यहाँ पर एक सेक्शन दिया हुआ है और इसमें आप क्वेश्चन नंबर 2 देख सकते हो, what are the various fee to be paid at the time of registration. तो इसमें बेसिकली हम लोग बात करेंगे ऑल इंडिया कोटा और जो बाकी आपका डीम्ड यूनिवर्सिटी है, यानी कि जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उसके लिए अगर आपको अप्लाई करना है, या फिर अगर आपको प्राइवेट कॉलेजेस या फिर जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं अगर आप उसके लिए अप्लाई करोगे तो आपको कितना अमाउंट जो है पे करना होगा। टोटल दो टाइप के फीस जो है वो आपको पे करने होते हैं, एक आपका रजिस्ट्रेशन फीस होता है और एक आपकी सिक्योरिटी फीस होती है। तो सिक्योरिटी फीस जो है वो आपको बाद में जो है रिफंड कर दी जाती है अगर आप जो है कोई भी रूल्स और जो नॉर्म्स एंड कंडीशंस है वो आप अगर ब्रेक नहीं करते हो काउंसलिंग के, तो एज पर नॉर्म्स अगर आप अपनी काउंसलिंग को कंटिन्यू रखते हो तो सिक्योरिटी फीस आपको जो है रिफंड कर दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो at the time of registration students participating for medical और डेंटल और BSc nursing seats will have to pay two kinds of fees, ठीक है। तो दो काइंड की फीस होती है, पहला आपका नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस और रिफंडेबल सिक्योरिटी अमाउंट, ठीक है। तो एक तो जो आपका रजिस्ट्रेशन फीस होगा वो आपका नॉन रिफंडेबल होगा, वो आपको रिफंड नहीं होता है, वो मतलब एक बार आपने पे कर दिया तो अब वो आपको वापस नहीं मिलेगा। दूसरा आपका सिक्योरिटी फीस है जो आपको वापस कर दिया जाता है काउंसलिंग, जब आपका पूरा काउंसलिंग का फेज एंड हो जाता है तो उसके बाद जो है आपको वो रिफंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहां पर जो है for deemed university, deemed university की अगर हम बात करें तो नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस जो है 5000 है सभी कैंडिडेट्स के लिए, चाहे वो एमबीबीएस के लिए अप्लाई करें, बीडीएस के लिए अप्लाई करें या फिर बीएससी नर्सिंग के लिए अप्लाई करें। और आ, मतलब जो है मतलब बीएससी नर्सिंग तो डीम्ड में नहीं है, ठीक है, वो तो सिर्फ ऑल इंडिया कोटा से ही कर सकते हो। तो ये नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस जो है ये डीम्ड यूनिवर्सिटी की 5000 रुपीज है।
और जो डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए सिक्योरिटी अमाउंट है वो टू लाख रुपीज है, ठीक है। तो अगर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी से जो है चाहे एमबीबीएस के लिए करो या फिर बीडीएस के लिए करो तो आपको टू लाख रुपीज जो है वो पे करने पड़ते हैं एज अ सिक्योरिटी डिपॉजिट, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें for 15% all India quota central universities like DU, AMU, BHU and Jamia, okay, और एएफएमसी, ऑल एम्स, जिपमर और बीएससी नर्सिंग, ठीक है। तो इन सभी की अगर हम बात करें तो इसमें जो 15% कोटा है, अगर आप उस 15% कोटा की काउंसलिंग के लिए जब आप अप्लाई करोगे तो उसमें भी आपको दो टाइप की फीस देनी पड़ेगी। पहला नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस, दूसरा है रिफंडेबल सिक्योरिटी अमाउंट। तो जो नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस है वो वन थाउजेंड रुपीज होगी अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए और फाइव हंड्रेड रुपीज होगी एससी, एसटी, ओबीसी और पीएच कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। और जो सिक्योरिटी अमाउंट है जो कि रिफंडेबल होगा वो टेन थाउजेंड रुपीज देना होगा यूआर कैंडिडेट्स को, यानी कि अनरिजर्व कैंडिडेट्स को, और फाइव थाउजेंड रुपीज जो है वो पे करना होगा एससी, एसटी, ओबीसी और पीएच कैटेगरी को, ठीक है। और उसके साथ लिखा है कि any unreserved category opting for central universities AFMC ESI will pay rupees one thousand plus rupees ten thousand is equal to eleven thousand at the time of registration, ठीक है। तो ये जो है मतलब अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को टोटल इलेवन थाउजेंड रुपीज पे करने होंगे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। और डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए अगर कोई भी करता है तो वहां पे कैटेगरी के जो है कोई भी कंसेशन नहीं दिया जाएगा। तो वहां पर जो है टू लाख रुपीस आपका वो हो गया रिफंडेबल सिक्योरिटी फीस और फाइव थाउजेंड रुपीज आपका रजिस्ट्रेशन फीस हो गया जो कि नॉन रिफंडेबल नॉन रिफंडेबल है। तो two lakh five thousand rupees आपको डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए करना होगा। बाकी जो अगर fifteen percent all India quota के लिए करते हो जो कि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है उनकी काउंसलिंग के लिए, तो जो है वन थाउजेंड रुपीज जो है आपकी रजिस्ट्रेशन फीस हो गई यूआर कैंडिडेट्स के लिए और टेन थाउजेंड रुपीज जो है सिक्योरिटी डिपॉजिट हो गई यूआर कैंडिडेट्स के लिए। बाकी S C S T OBC PH के लिए फाइव हंड्रेड प्लस फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो इस तरीके का आपका कुछ काउंसलिंग का फी क्राइटेरिया रहेगा। तो ये आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि जब काउंसलिंग स्टार्ट हो तो आप उससे पहले जो है अपना फीस का अमाउंट सेफली जो है वो अरेंज करके रख लें, ठीक है। तो I hope आपको इन्फॉर्मेशन सारी अच्छे से क्लियर हो गई होगी और 99% जो है ऐसा ही रहेगा कि ये जो फीस है ये चेंज नहीं होगी, इस बार भी एज इट इज ही रहेगी। फिर भी अगर इसमें कोई चेंज आएगा तो मैं आपको उसके बारे में अपडेट जरूर दे दूंगा, ठीक है। बाकी एमसीसी की तरफ से जैसे ही काउंसलिंग का कोई भी नोटिफिकेशन आता है आपको तुरंत अपडेट यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। और कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। Okay, so thank you and have a nice day.